तो है आज इस वीडियो में हम करेंगे अपना टॉपिक एमसी क्यूस जो कि आपकी सीरीज चल रही है डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट पर जैसे कि रात को आपको लास्ट नाइट को हमने जो लेक्चर आपको प्रवाइड किया वह जनल नालिज पर था जिसमें आपकी हिस इंडिया का कबर हो रहा था इसके बाद आपको स्पोर्ट पर मिलेगा उसके बाद जेनके पर मिलेगा अब हमारी ट्राइच लिए कि हम मोक टेस्ट नंबर सैवन और जनल इंग्लिश ठीक है 30 माक्स का उसको जल्द ही हम अपने चैनल पर लाएंगे और जैसे कि आपको पता है आज 22nd माई है और एक्जाम आपको 29th को है अभी तक कोई ऐसा चांस मत सोचना कि एक्जाम पोस्ट वोन हो जाएगा जिकैस भी अपने एक्जाम को लेके सीरियस है और इस एक्जाम को वो 29th माई को ही कंड़क्ट करेगी आपने अपने एक्जाम की त्यारी अच्छे से कर रखे हैं जिसमें आपके कुछ टॉपिक कवर किया जाते हैं फिजीक्स कमिस्ट्री बायोजी जो कि आपका बताता है एक टॉपिक जनल साइंस हैल्थ हाइजिन और सैनिटेशन जो आपका एक टॉपिक है यह भी मैंने साइंस में इंक्लूड कर दिये क्योंकि एक साइंस का इससे जादा नहीं हो सकती तो चले फिर चलते हैं क्यों हम अपने इंगले जनल साइंस की प्रैक्टिस इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम दस में से भी आठ मार्क्स नो मार्क्स केरी जुरूर कर सकें ठीक है तो गलत नहीं करना है तो जेके सब्सक्राइशन जी जो भी एक्जा चाइद इसी हपते में देखने को मिल सकती है तो चलिए फिर करते हैं स्टार्ट आज का लेक्चर और चैनल पर जो भी न्यूँ है चैनल को जुरूर सस्क्राइब कर ले ना नोटिफिकेशन वेल को भी जुरूर कर ले तो जैसे कि मैं अपनी स्क्रीन पर आ चुका हूँ य आपको लिंक मिल जाएगा तो बोड़ा के बीच आपको फ्लोईंग इस दसीम्बल आफ ऐलूमूनियम का सिंबल क्या है एफी है एई यू है एजी है याफी एल है जल्दी से पताईए क्या लगता है क्या अंसर होगा तो इसका अंसर जो है आपका वो है अप्शन ए एल ए जी जो आपका होता है वो सिल्वर का है ठीक है और ए यू आपका गोल्ड का होता है और एफी किसका होता है ये इसका होता है होमर का ठीक है इसका अंसर आपने कमेंड बाक्स में बताना ह कहता है tungsten tungsten एक ऐसा metal है जो कि यूज किया जाता है electric bulk की filament के लिए और symbol क्या होता है tungsten का यह एक पर कोशन पूछ रहा है TG रहता है TNW या फिर TW तो पताइएगा क्योंकि इस तरह से कोशन आपको जिए कैसे भी जुरूर पूछ सकती है तो tungsten का जो रहता है तो वो रहता है आपका option number C जो कि आपका W है ओके उसके बाद chemical name of quick line quick line जल्दी से quick का मतल भी होता है जल्दी क्विक क्विक्ली जल्दी से quick मैंने ट्रिक भी बताई थी आपको quickly जल्दी से chemical name क्या होता है क्विक लाइन का calcium sulphate होता है calcium oxide होता है copper sulphate होता है sodium borrite होता है बताइगे के जल्दी से देखें अगर किसी के पास GKSSB class 4th की बुक है अरिहंद की मेरे पास पड़ी हुई है मैंने उस पर कोशन देखें कुछ ऐसे कि गाइस बहुत सारे कोशन ऐसे थे जो जादा में पेपर नहीं कहा सकता है कि अगर 40 कोशन थे तो 40 मेंसे 20 कोशन मतलब की उसी मेंसे बन रहे थे उसी के टॉपिक वाइस से कह सकते हो यहां फिर ऐसे कह सकते हो ठीक है तो अब आपको बुक लेने की जुरूत नहीं है यह चीजे मत सोचना अब बुक के चक्र में पढ़ना क्यूक लाइम का जो होता है कैमिकल नेम वह था आपका कैल्चियम ऑक्साइड मैंने बहुता है क्योई क्ली का मतलब होता है हरियो जल्दी से ऑक्सीजन लाओ ठीक प्लॉइंग इस यूज इन ब्यूटी पारलर वाल्रे रह से इस तरह से कॉशन पूछी कोट सा इन में से उसका योज कर जाता है है प्लिख तरो तो आप ब्लों की हमारे हेर कट कर दो हमारे जो हेर का स्टाइल हो इसको भी होड़ा सैट कर दो तो वहां पे यूज किया जा को डिस इंफेक्ται two around को यह चीज़ में हमने वहां पे बताहे थि तो यहattend नहीं हो सकता है आप सिलिकान को जो होता है उसका यूज्छ अज़िए से इस वुस्ट पार्लॉरॉर कि दो कि इस Sachsen मुझे बता है कि यह क्या मैटल है। यह कोई गैस है क्या इसकी क्वण कीक्टीतर वहाइए स्टील जो है अलॉय किसका है इसितील है जोई है अलॉय है एफ़ी और सी का है एन आई एफ़ी का है एफ़ी सी यू का है या फिर सी यू या जिंक का है सी यू और जैड़न यानि की कापर और जो जिंक जो है यह जो होता है आपका ब्रास का होता है बरास जो अलोई है वो इनका है बोलता है कि स्टील किसका है स्टील जो है आपका ये एफट का और शीक ठीक है आइरन GUY बोलता कि पासकल जो है एक SI ानिट है किस कौन्टिटी का जो आपको प्षिन में दिए गए है पावर का है वर का है डैनेस्टी या फिर प्रेशर का तो पासकल जो रहता है वो SI younit रहता है किसका प्रेशर का यह आपकी physics चल रही है उके उसके बास बोलता है कि विच आफ दो फ्लोइंग न्यूटर लाफ मोशन इस नॉन एज लाफ गलैलियो जिसको लाफ हम गलैलियो बोलते हैं फर्स्ट लाफ मोशन सेकंड लाफ मोशन थर्ड लाफ यहां फिर नन बताईएगा जल्दी से इसका अंज़र लाफ गलैलियो जो है इसको हम लाफ इनर्शिया भी बोलते हैं लाफ इनर्शिया इसका जो राइट आप्शन वो आपका लाफ सेक्ट फस्ट लाफ है ठीक है न्यूटरिंज को फस्ट लाफ को लाफ गिलालियो बोलते हैं और लाफ इनर्शिय भी बोलते हैं ठीक है उसके बाद होता है कि इसका इसका अंसर क्या होगा कि बोल्ट मेटर होगा आडियो मेटर होगा नैमो मेटर होगा यहां फिर आल्टी मेटर होगा इसी कोशन है इसको लिमनेट कर सकते हैं आप वीडियो को पास करके आप इसके लिए जिसको यूस किया जाता है वो होता है आपका अनेमो मीटर जो जूस किया जाता है नो changes को हेरिंग करने के लिए छोटी चोटी आवाजों को आल्टीमिटर का होता है कि जो आपके प्लेंस में यूज़ के जाते हैं आल्टी जूड वगएरा उसके लिए नापने के लिए अब बोलता कि विच टाइप आप मीरे यूज़ भीज के एक्जाम ले लो चाहे आप जे के एससबी के एक्जाम ले लो ठीक है तो कोशन को गुमा फिरा के पूछे जाता है तो वह आपका कनकेव मिर ऐसा अब आपकी आपकी बाइलोजी कौन सा एक ऐसा एनिमल है जिसकी जो स्किन से रहती है वो रैस्पाइरेटरी आर्गन रहती है कहने का मतलई यह है अपनी जो स्किन है उसमें से वो अपना जो आक्सीजन है वो लेता है और करवंडा एक्साइड वगरेस होता है मैमल्स हैं लीचिस हैं इंसेक्स हैं यह फिशिस हैं फिशिस नहीं हैं इंसेक्स जो होते हैं वो भी नहीं है और इसका जो रैट अक्षन वो आपका लीचिस है इसमें आपके और भी कैटागरिया आती है फ्रॉग आता है और आपका जो होता है अर्थवाम अर्थवाम के लेटर कोशन पूछा गया था जे कैसस भी यूनिय सूपरवाइजर के एक्जाम में राहुल इस सफरिंग फ्रॉम दे प्रनीशियस एनेमिया राहुल जो है वो सफरिंग कर रहा है प्रनीशियस एनेमिया का तो उसको किस विटामिन की कमी है विटामिन B-12 की विटामिन D-E की V-7 की V-9 की खरिए इसका कमेंट ज़र जल्दी से अंसर इसका जो राइट आप्शन है वो है विटामिन B-12 और उसके बाद आता है कि विच अप दौइंग केन एक्ट ऐसे सैनिटेशन टेक्नोलजी इन में से कौन सा ऐसा option है जो कि act करता है sanitation technology को बनाता है environment sanitation को wet sanitation, wear sanitation या not sanitation तो वो आपका environment sanitation है ठीक है तो आप छोटा सा question था ज़्यादा difficult नहीं था फ्लाइक जो होता है वो किस कारण से होता है हाउस प्लाइक से, रैट फ्ली से, मॉस्क्यूटो से मॉस्क्यूटो से आपका malaria फैलता है, sorry dango होता है ठीक है और इसका जो right option है वो आपका रैट फ्ली के थुरू होता है यह चीज़े भी आपने याद रखनी है, last question आता है हमारा, homoglobin जो होता है वो कून सा metal contain करता है copper को magnesium iron या फिर molyvendom तो वो करता है आपका iron को, iron का symbol क्या होता है comment box में बताईएगा और आपके लिए एक homework question है universal receptor blood group कोन सा होता है, यह भी होता है यह भी होता है यह भी होता है आपको positive and active नहीं बताना है आपने option में सही नहीं से बताना है, देखें, मताईगे कि जड़र इसका right option क्या है तो जो होगा वो इसका right option होगा तो जो आप बताऊगे option में वो इसका answer होगा, homer के लिए so guys, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं था, 15 question रखे थे, हमने आपके लिए home work की भी रखा, तो hope so आपको वीडियो अच्छा लगा अच्छा लगा, अच्छा लगा लाइक को शेयर जरूर कीजिए का, comment भी जरूर कीजिए का, description box में आपको gk की playlist मिल जाएगी जिसमें आपको पूरा science, Indian geographic history, इंडिया अजियन की culture बगारा, जो भी है, MCQs और वीडियो लेक्चर भी आपको सब कुछ प्रोवाइड़ है, ठीक है, तो अभी एक बात ही आती है, कि science में आपके पूछे जाएंगे, most probability हम लेके चलें, तो आपके, यहाँ पे 10 question बहुते है अगर मैं इंडिया, GK of India, GK of India में आपके कितने तीन topic आते हैं, उसकी बात करूँ तो 15 to 18 question पूछे जाएंगे, और GK of JNK की बात करूँ तो आपको question पूछे जाएंगे 10, यहाँ फिर इसकी तादात में, इसके बीच में, ठीक है, state और capital के आपके question जादा नहीं पूछे पूछे जाएंगे, तीन question पूछे जाएंगे, sports के लेटर question आप से पांच question पूछे जा सकते हैं, और करंट फेर से आपके 5 question पूछे जा सकते हैं, यह schedule रहेगा इनका question पूछने का, ठीक है, अगर आप लगा लो कि यहाँ पे question 10 पूछे जाते हैं, यहाँ पे अगर इनके question 15 कि रिए जाते हैं, इनके कोशन 10 कर दिये जाते हैं, तो 3 कोशन इसके, और 5,5,10 कोशन इसके, तो कितने हो गए आपके? 40-48 question हो गए तो 50 marks का आपका section है तो यही एक probability रहेगी इनकी question को डालने की ज़्यादा आपको question नहीं देखने को लेंगे जिके आफ इंडिया से ज़्यादा question आएंगे जिके आफ GNK से कम question देखने को मिलेंगे तो रखते हैं इस वीडियो को यहीं तक मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में और आपके पास जो दिन बच रहे हैं अभी अगर मैं बात करूँ तो जो है 26 days only सोरी आज का दिन भी गया और 28 का दिन भी गया आई है तो आपके पास सिर्फ आपके अभी 25 दिन हैं पच्चेस दिन में अपने ये एक्जाम को क्रैक करना है तो विश यू अला बैस्ट गाइस अपनी प्रपेशन को अच्छे से करें और डेली हमें एक वीडियो के साथ आपके साथ मिलते रहेंगे तो रखते हैं इस वीडियो को यहीं तक और कल हम करेंगे मैथामैटिक्स पर थोड़ी बहुत प्रैक्टिस क्योंकि बड़े दिन होगे हमारी मैथामैटिक्स पर कोई भी प्रैक्टिस वीडियो नहीं आई है तो ओके गाइस बाबाई ठेक केर